हाई फ्रेंज मैंने ये स्टॉक कल खोला था लेकिन अच्छी तरह से खोल नहीं पाई थी तो आज मैं इसको खोल के आप लोगों को दिखाती हूं इसका स्टॉक कैसा है बहुत सारा स्टॉक है इसका ये देखिए ये पिंक वाला स्टॉन है ट्रांगल है यहां पर पिंक तोर उसका तॉक होता है मैं आपको दिखा दूंगे इसका आपने स्टा है जिन लोगों को रेट पसंद है ना लेकिन रेट ज्याधा स्ट्व नहीं आता है आता है पिंक स्टॉप्ट में तो वो लोग रेट के बदले इसको ले सकते हैं तो ये इसको थूप्ट ही है ये है मैंने काट लिया है इसको अभी मैं इसको लेर्स दिखाऊंगे आप लगो को कितने सारे लेर्स में है यह और यह soft है यह hard बिलकल भी नहीं है लेकिन हाँ white जैसे soft नहीं है white जैसे soft होता है ना वैसा सौफ यह नहीं है यह देखें बहुत सब्सक्राइब देख लिए इसका और भी स्टॉक आया है मैं एक एक करके फूलूंगी कुछ तो टूट गया है सौट है इसलिए तूट है उसमें कोई प्राबल नहीं है लिए कि मैंने इतना सब कुछ निकाल लिया है देख लीजिए और इसमें लियर्स देखिए लिए कि मैं लेखा लीजए कर दिए यह विकी मैं लिएक्ष अठयाख कि लीजए कि मैंने लेखाज लेखा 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 है वबयागे वीजए कि तोड़ चोटे बने करके भी मैंने कटिंग करवाया है कि वजन के लिए कभी-कभी छोटे साइज भी जरूरत पड़ता है तो उसको डाल देंगे यह देखिए कितना सॉप्ट हाईगी चोटे पीस देखिए इसमें ही आपको ज्यादा तर लेयर लिख जाएगा प्रम एच्चिए चॉटे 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 पीस में तूपता है रिखेश दुछा जब वाली तोलना चाहती थी, यह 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 देखी, ज़्यादा हाड नहीं है, मैं देख सकते हैं अब भूम फिरके मैं सफद में ही आ जाती हूं बादी में इक्समा सानख करके मट Chicago कि एुम एंकेडर बाध divorce कि एता मैं है। तो प्रड़ खिर में आड़ने होुआ है किपना साथ जब लुड़ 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 है कि अभी गर्मी का टाइम आ रहा है सौप स्टॉक अभी आउन नहीं मिलेगा मतलब यह जो स्टॉन है यह धीरे-धीरे हार्ड बन जाएगा जो स्टॉक मैंने उठा लिया है वो नहीं लेकिन अभी जो न्यू न्यू स्टॉक बनेगा बिया आएगा वो स्टॉक हार्ड ही होगा क्योंकि दूप में पत्थर जो है वो सूप जाता है और भी हार्ड बन जाता है लेकिन ये स्टॉक हार्ड नहीं है बिल्कुल आप देख रहे हैं देखिया और फ्रेंज मैंने आप लोगों से एक वीडियो में एक चीज शेयर किया था जिसको इशब गुल बोलते हैं इशब गुल बोलोग आप लोग उसे खा सकते हैं वो बहुत अच्छा है वो पेट साफ कर देता है अगर किसी को उसके बारे में कुछ भी कन्फूशन है तो आप गूगल पर जाकि उसका सर्च कीजिए उसका क्या रिव्यू है किस लिए खाया जाता है उससे क्या हेल्थ ब मुझे यह वाइट सबसे प्यारा है और यह तो अच्छा है देखिए हाट बिल्कुल भी नहीं है क्रंची है लेकिन सॉप्ट में है कि देखिए कितना सॉप्ट है मैं क्या बता हूँ मुझे तो यह वाइट देखने में मज़ा आता है यह देखिए इसको तोटे है कि इसके अंदर लेयर्स है दो फ्रेंट्स यह हमारा स्टॉक है आप लोग ले सकते हैं रेगुलर हम वीडियो डालते हैं आप लोग वीडियो देखके लीजी आपको अच्छे से दिख जाएगा कैसा स्टॉक है क्या आप लेबल है ठीक है फ्रेंट्स तो अभी के लिए बा इसके पसंदर लेप्रों स्टॉक है आपको अवीडियोगूजर में लेकरी नहीं भी।